नमस्कार साथियों, CoCo English Adhikari चैनल पर आप सभी का एक बार पुनः भरपूर स्वागत है। आप में से वो साथी जो लगातार क्लास से जुड़े हुए हैं उनको आइडिया है ही कि हम पिछले कुछ समय से MP PSC के सिलेबस के अंतर्गत Unit-5 को कवर कर रहे हैं और हमारे साथ आप Unit-5 में क्या पढ़ रहे थे अभी तक की क्लास में राज्य की संवैधानिक व्यवस्था, और हमने पिछली क्लास में पार्ट बी Unit-5 का ही, जिसमें मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था है और उसके अंतर्गत हमने जनगणना की बात की थी। आइए सिलेबस की ओर आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं सबसे पहले पढ़ने के तारतम्य कि हम क्या पढ़ने वाले हैं, क्या चर्चा करने वाले हैं आज। तो आज क्या देखेंगे? आज देखेंगे मध्य प्रदेश का आर्थिक विकास, इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ मध्य प्रदेश। साथियों, अपने आप में ये बहुत सारी संकल्पनाओं को सजे हुए, अपने आप में एक ब्रॉड टॉपिक है ये। जब आर्थिक विकास की बात करते हैं तो आगे हम चर्चा करेंगे भी कि क्या-क्या इसके अंतर्गत आता है। तो मध्य प्रदेश का जब से निर्माण हुआ और वर्तमान तक की, इसके बारे में आपसे पूछ रहा है तो आर्थिक विकास के बारे में आपको बताना है, उसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। अभी तक की क्लास में हमने क्या-क्या कवर कर लिया है, तो अभी आप जानते हैं Unit-5 हम लगातार कवर कर रहे हैं, जो मध्य प्रदेश जीएस के अंतर्गत आता है, मध्य प्रदेश सामान्य अध्ययन, मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के अंतर्गत हमने मध्य प्रदेश राज्य की संवैधानिक व्यवस्था को कवर कर लिया है। और ये आप इसे पार्ट ए कह सकते हैं, किसका पार्ट ए कह सकते हैं आप Unit-5 का, और इसको आप कह सकते हो पार्ट बी। अब पार्ट बी की हमने पहली क्लास में पढ़ा मध्य प्रदेश की जनसांख्यिकी एवं जनगणना अर्थव्यवस्था के अंतर्गत। आज जो हम पढ़ेंगे, आज जो हम चर्चा करेंगे वो क्या देखेंगे, मध्य प्रदेश का आर्थिक विकास। मध्य प्रदेश का आर्थिक विकास के बारे में हम पढ़ेंगे। तो आइए सबसे पहले समझते हैं कि मध्य प्रदेश का जो आर्थिक विकास है, या कि किसी भी राज्य का हो चाहे देश का हो, आर्थिक विकास के अंतर्गत हम क्या-क्या चर्चा करते हैं। सबसे पहले आर्थिक और विकास, ऐसे आप समझिए आर्थिक विकास, आर्थिक विकास जहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चूंकि एग्जाम के लिए समय बचा है कम, इसलिए हमारी कोशिश ये है कि हम आपको ज्यादा से ज्यादा वो महत्वपूर्ण क्वेश्चंस कराएं, आपको बताएं कि इस टॉपिक से कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ताकि आप क्या कर सको। हमारे द्वारा तो आप पढ़ ही रहे हो, अपने से भी जब आप पढ़ रहे हो इस टॉपिक को तो इस अप्रोच को लेकर के आगे बढ़िए। आर्थिक और विकास, आर्थिक मतलब अर्थ से समझिए, आर्थिक मतलब आप अर्थ कह सकते हो, अर्थ कह सकते हो, और इकोनॉमिक्स की भाषा में जब हम पढ़ रहे होते हैं तो अर्थ का मतलब किससे है, अर्थ का मतलब पैसे से है। संसाधन, सबसे पहले हम बात करते हैं संसाधन।
अब जब विकास की बात करते हैं तो विकास कैसे हुआ, तो विकास का क्रम क्या है? तो विकास दो प्रकार से होगा। कैसे विकास होगा संसाधनों का? तो विकास ये ज्यादा मोटा होगा, विकास कैसे होगा? तो विकास दो, एक तो भौतिक विकास होगा, एक तो भौतिक विकास होगा और दूसरा अभौतिक विकास होगा, अभौतिक विकास होगा। अब इसे समझिए, भौतिक विकास के अंतर्गत क्या-क्या आएगा। जैसे आप मान लीजिए कृषि की बात करते हैं, कृषि की आप अगर बात करते हैं तो कृषि ये कौन सा प्राथमिक क्षेत्र है? आप जानते होंगे कई बार आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कृषि सेवा क्षेत्र का कौन सा क्षेत्र है, सेवा क्षेत्र का या कि आपका जो विकास का है वो कौन सा क्षेत्र है। सेवा क्षेत्र तो आप जानते हो तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत आएगा, हम चर्चा करेंगे। तो कृषि कौन सा प्राथमिक क्षेत्र है। उसके बाद उद्योग की जब अपन बात करेंगे, उद्योग द्वितीयक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र जिसमें बहुत सारे निर्माण कार्य आप देखोगे, और सेवा क्षेत्र, और सेवा क्षेत्र जो सेवा क्षेत्र है वो कौन सा है, तृतीय क्षेत्र है, तृतीय क्षेत्र है। तो आपने क्या देखा कि जब भी हम चर्चा करते हैं आर्थिक विकास की, तो आर्थिक विकास मतलब वहां से विकास के क्रम में संसाधनों की कैसे कैसे उपलब्धता आगे बढ़ी, संसाधनों का विकास कैसे कैसे हुआ। तो विकास कैसे होगा? विकास का दो क्रम हमने आपको बताया, एक भौतिक विकास और एक अभौतिक विकास। भौतिक विकास में कृषि से लेकर के अभी तक का जो शुरुआती दौर था जब मध्य प्रदेश का गठन हुआ और वर्तमान समय में कृषि की क्या उपलब्धता है, कृषि में कैसे कैसे विकास हुआ, उसी प्रकार उद्योग में कैसे विकास हुआ, द्वितीय क्षेत्र में कैसे विकास हुआ, प्राथमिक क्षेत्र में कैसे विकास हुआ, ये भौतिक विकास के अंतर्गत आते हैं। अभौतिक विकास की जब अपन बात करते हैं तो क्या आएगा, सेवा क्षेत्र, तृतीयक क्षेत्र आएगा। अब चूंकि आपके सिलेबस में हमने अभी अभी आपको बताया कि यूनिट फाइव में आपके सबसे पहले जो पार्ट बी है उसमें जनगणना की बात की, उसके बाद कहा गया आर्थिक विकास। चूंकि आर्थिक विकास जो है अपने आप में एक वृहद संकल्पना है, आर्थिक विकास, इसके अंतर्गत सारी चीजें आ जाती हैं। अब जब हम कृषि की, मान लीजिए हम इसमें सेपरेट कृषि की बात करें तो कृषि तो आपके मध्य प्रदेश के जीएस में यूनिट थ्री में वैसे भी दी गई है, मध्य प्रदेश के भूगोल में, तो हम वहां विस्तार से चर्चा करेंगे ही। वहां न केवल कृषि की चर्चा करेंगे, कृषि से संबंधित जो योजनाएं होंगी उनके बारे में भी पढ़ेंगे। और अब उद्योग की बात करें तो आपका जस्ट अभी आप यूनिट फाइव आप देखिए सिलेबस वापस से जाके एक बार आप सिलेबस देखिए, सिलेबस में आपके क्या, सिलेबस में आपके मेंशन किया गया है उद्योग, मध्य प्रदेश के प्रमुख उद्योग। तो हम आर्थिक विकास के बाद की जो हमारी नेक्स्ट क्लास होगी हम वह उद्योग के बारे में ऑलरेडी पढ़ने वाले हैं। तो कहीं ना कहीं ये जितने भी टॉपिक किसके अंतर्गत आते हैं, जो आपके आर्थिक विकास के अंतर्गत आते हैं, वो वही तो संसाधन हैं जो आपके मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था को कहीं ना कहीं क्या करते हैं, प्रभावित करने का काम करते हैं। तो उसको तो हम सबको कवर करेंगे ही। और हमने आपको बताया कि सेवा क्षेत्र के बारे में भी देखेंगे। तो ये आर्थिक विकास का क्रम होता है। अब आगे बढ़े तो आप देखिए कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन कहां से पूछे जाते हैं। आर्थिक विकास में क्वेश्चन पूछे जाने के डायमेंशन आप समझिए।
तो आपसे सबसे पहले क्वेश्चन पूछा जाता है कहाँ? आर्थिक सर्वेक्षण से। आर्थिक सर्वेक्षण से कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है? आर्थिक सर्वेक्षण से। आर्थिक सर्वेक्षण के बारे में हम चर्चा करेंगे। इसकी एक सेपरेट क्लास होगी जिसमें हम आर्थिक सर्वेक्षण और बजट के बारे में विस्तार से चर्चा कर लेंगे। वहां जो नई योजनाएं हैं मध्य प्रदेश में उसके बारे में भी चर्चा कर लेंगे। हालांकि समय समय में हम चर्चा करते ही रहते हैं। जैसे आप देखोगे कि अभी हाल ही में बहुत चर्चाओं में रहे, क्या आपका युवा पंचायत का गठन हुआ, उसके अंतर्गत क्या क्या चीजें हुई, योजनाओं की बात कर रहे हैं। लाडली बहना योजना आपने देखा, तो इन तमाम सारी चीजों के बारे में हम चर्चा करेंगे। जितनी भी नई योजनाएं हैं और जितनी भी पुरानी भी योजनाएं हैं उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो आर्थिक सर्वेक्षण से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर क्वेश्चन कहां से पूछा जाता है? क्वेश्चन पूछा जाता है पंचवर्षीय योजनाओं से। कहां से? पंचवर्षीय योजनाओं से, उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। पंचवर्षीय योजनाएं, पंचवर्षीय योजनाएं या अन्य योजनाएं, और जो भी योजनाएं हैं अन्य योजनाएं। उसके बाद तीसरी अगर अपन बात करें कि क्वेश्चन कहां से पूछा जाता है, तो क्वेश्चन पूछे जाने की श्रृंखला आप जब देखोगे कि अन्य कहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कई बार मानव विकास सूचकांक, मानव विकास सूचकांक, विकास सूचकांक, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। सूचकांक न केवल मानव विकास सूचकांक, मतलब इससे सूचकांक प्लस जीआई टैग, सूचकांक प्लस जीआई टैग, जीआई टैग ये जितने भी हैं उसके बारे में भी हम चर्चा कर लेंगे। तो क्या है, ये भी आपका टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ न केवल मानव विकास सूचकांक बल्कि सूचकांक जितने भी प्रकार के हैं, जैसे आपसे कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है प्रति व्यक्ति आय, प्रति व्यक्ति आय आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। दूसरा आपसे पूछा जाता है कि कितनी जीवन प्रत्याशा है, पूछा जाता है, हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है, जीवन प्रत्याशा पूछा जाता है, इसके बारे में भी देख लेंगे। और तीसरा आपसे क्या पूछा जाता है, इसमें प्रति व्यक्ति आय, जीवन प्रत्याशा और उसी के साथ साथ आपका क्या पूछा जाता है, सूचकांक हमने आपको बता ही दिया। तो ऐसे भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, उसको भी हम कवर करेंगे। क्योंकि आज इस टॉपिक में हम क्या चर्चा करेंगे कि ये जो आर्थिक विकास है, चाहे वो आर्थिक सर्वेक्षण हो चाहे बजट हो, इनसे कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं अभी तक और कैसे क्वेश्चन आगे पूछे जा सकते हैं, उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। बाकी आर्थिक विकास को आप कहीं ना कहीं पढ़ोगे ही पूरे सिलेबस के अंतर्गत, बचेगा आपका केवल बजट और आर्थिक सर्वेक्षण, उसके बारे में हम एक सेपरेट क्लास जो कि केवल बजट की होगी और मध्य प्रदेश का हाल ही में जो बजट जारी हुआ है उसके बारे में पढ़ लेंगे, समझ लेंगे, तो आपकी चीजें वहां से कवर हो जाएंगी। अब आर्थिक विकास में ऐसा कोई सेपरेट सब्जेक्ट नहीं है कि हम केवल पढ़ें। अब जैसे हमने आपको बताया कि प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र, तृतीयक क्षेत्र, तो प्राथमिक क्षेत्र का तो मध्य प्रदेश के सिलेबस में सीधा सीधा मेंशन है कि मध्य प्रदेश की कृषि पढ़ना है, तो हम वहां चर्चा करेंगे। उद्योग हमने आपको दिखाया है कि इसी टॉपिक में Unit-5 में ही उद्योग की बात की गई है, उसी प्रकार सेवा क्षेत्र की भी हम चर्चा करेंगे। तो ये कहीं ना कहीं आप लगातार पढ़ते भी आ रहे हो और आगे भी आप पढ़ोगे। इसमें से नया वही है एक आपका आर्थिक सर्वेक्षण और बजट, उसके बारे में हम चर्चा कर लेंगे। तो अब मुझे ऐसा लगता है कि क्वेश्चन आंसर सेशन की ओर आगे बढ़ना चाहिए, यहां से आपका किसी प्रकार का कोई डाउट होगा नहीं। अगर लगता है आपको कि स्पेसिफिक क्लास ऐसी कोई टॉपिक बच रहे हैं जो होना चाहिए, आप कमेंट बॉक्स में उसको पिन करिए, बताइए कि हमको इस टॉपिक में समस्या है, इस टॉपिक में दिक्कत है, हम निसंदेह आपका डाउट क्लियर करने की कोशिश करेंगे और हो सकेगा तो क्लास ही कंप्लीट करवा दी जाएगी। अब देखिए, आर्थिक सर्वेक्षण से या कि आप ये कहें कि अर्थव्यवस्था के अंतर्गत जो आर्थिक विकास अभी तक का डेवलपमेंट रहा विकास के दृष्टिकोण से, उसको लेकर के कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हमने यहाँ 2014 से लेकर के अभी हाल ही तक दो हज़ार जो इक्कीस का एग्जाम हुआ है तब तक के हम क्वेश्चनों का संग्रह लिया है कि कब कौन से सन में पीएससी ने कैसे क्वेश्चन पूछे। उससे आपको आइडिया लगेगा कि हमारी जो पढ़ाई है आर्थिक विकास को लेकर के वो किस दृष्टिकोण की ओर करनी चाहिए, किन अप्रोच को लेकर के हमको आगे बढ़ना चाहिए। आइए सबसे पहले पहला क्वेश्चन देखिए कि आपके एग्जाम में क्या पूछा गया है। पूछा गया है मध्य प्रदेश राजकोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया। यह क्वेश्चन आपका पूछा गया है 2018 में पीएससी। ये इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 2005। मध्य प्रदेश राजकोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? तो ये पारित हुआ 2005 में। और अगर अपन लागू करने की बात करें कि लागू कब हुआ, लागू कब हुआ, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इस बार तो आपको पारित करने का पूछ लिया है, अगली बार आपसे लागू करने का पूछ लिएगा तो क्या बताएंगे आप? एक जनवरी, एक जनवरी 2006, एक जनवरी 2006 को यह लागू हुआ, पारित हुआ है 2005 को। तो ऐसे क्वेश्चन, इस प्रकृति के क्वेश्चन के लिए आपको क्या है, तैयार रहना है। आपसे किसी भी तरह के जो आपको नेचर के आपके जो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं वो हमने यहाँ संग्रह किया है ताकि ऐसे आप क्वेश्चन के लिए तैयार रहें। मध्य प्रदेश में भावांतर भुगतान योजना किस क्षेत्र से संबंधित है? भावांतर भुगतान योजना के बारे में आपसे पूछा गया है और ये पूछा गया है कि ये किस क्षेत्र से संबंधित है। तो भावांतर भुगतान योजना कृषि से संबंधित है। किससे संबंधित है? कृषि से संबंधित है। और भावांतर भुगतान योजना की अगर अपन शुरुआत की बात करें, शुरुआत की अगर अपन बात करें तो 16 अक्टूबर, 16 अक्टूबर 2017। ये भावांतर भुगतान योजना है क्या? तो भावांतर भुगतान योजना के तहत मध्य प्रदेश सरकार जो किसानों की फसल है उसको उचित दाम देने की घोषणा करती है। उचित दाम मिले फसलों को, उसके बारे में प्रयास किया गया है। 16 अक्टूबर 2017 का होगा इसका सही आंसर। मतलब इसकी शुरुआत कब हुई, यहाँ किस क्षेत्र से है वो पूछा जा रहा है। तो आप क्या याद रखेंगे कि कृषि से संबंधित है। अब बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला प्रश्न ये पूछा गया है कि तेजस्विनी ग्रामीण महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम में वित्तीय सहयोग प्रदान करने वाला संगठन है। कह रहा है कि जो तेजस्विनी ग्रामीण महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम मध्य प्रदेश सरकार चला रही है उसको सहयोग कौन प्रदान कर रहा है? और इस तरह के क्वेश्चन कई बार आपके एग्जाम में देखने को मिले हैं। तो कौन कर रहा है? अंतरराष्ट्रीय संगठन आई I F A D. ये क्या कर रहा है? ये इसमें सहयोग करने का काम कर रहा है। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि तेजस्विनी ग्रामीण महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम शुरू कब किया गया, तो इसकी शुरुआत कब हुई? इसकी शुरुआत हुई 2006 में। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सारी चीजें प्रॉपर विजुअल हो रही होंगी, आप प्रॉपर इनको देख पा रहे होंगे, चीजें समझ रहे होंगे। हमारी कोशिश ये है कि जब भी हम क्वेश्चन करें तो ऐसा ना हो कि हम आंसर बताएं और आगे बढ़ जाएं। जब हम यहाँ क्वेश्चन करा रहे हैं तो हमारा उद्देश्य ये है कि जो भी महत्वपूर्ण और भी फैक्ट हैं उस क्वेश्चन से संबंधित वो भी आपके सामने आए, उससे भी आप क्या हैं रूबरू हों, ताकि आप आगे आने वाले आगामी एग्जाम के लिए तैयार रहें और भी फैक्ट आपको क्या है इसके साथ साथ बताएं और समझाए जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना कब प्रारंभ हुई? मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना कब प्रारंभ हुई? तो मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना प्रारंभ हुई 2010-11 में। इसमें क्या उद्देश्य है मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना का कि जो ग्रामीण स्तर की सड़कें हैं उनको बेहतर किया जाए, उनको क्या है जोड़ा जाए मुख्य धारा से। साथ ही साथ कई बार आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना कौन? प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, ग्राम सड़क योजना इसकी शुरुआत कब हुई पूछ लेता है। इसकी शुरुआत कब हुई तो आप याद रखेंगे 25 दिसंबर 25 दिसंबर कब? 2000। तो ये आपको बता दिए। आप, आपसे क्वेश्चन आप पूछ सकते हो कि मां साहब मुख्यमंत्री का तो आपने बता दिया कि मुख्यमंत्री ग्रामीण सड़क योजना कब शुरू हुई, तो 2010-11 में शुरू हुई। और कई बार आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की शुरुआत कब हुई, तो ये हुई 25 दिसंबर 2000 को। आप अगर गांवों में गए होंगे, आप अगर वहां कभी देखे होंगे ध्यान से, तो लिखा रहता है रोड में, अगर बढ़िया रोड बनी हुई है वहां लिखा रहेगा प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत निर्मित। तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। अब बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न क्या है? मध्य प्रदेश के 2017-18 के बजट में एमआरयूटी योजना के लिए कितना प्रावधान किया गया? अमृत योजना के तहत कितना प्रावधान किया गया? ये क्वेश्चन 2018 में पूछा गया है। तो ऐसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मध्य प्रदेश चूंकि है ये अमृत योजना की बात की गई, अमृत योजना केंद्र सरकार की योजना है। अमृत योजना की अगर अपन बात करें तो अमृत योजना जो है वो केंद्र सरकार क्या करती है इसमें, अमृत योजना मध्य प्रदेश 2017-18 के बजट में एमआरयूटी योजना के लिए कितना प्रावधान किया गया है, तो इसमें सही आंसर जो होगा वो 700 करोड़ है। और अमृत योजना की अगर बात करें, अमृत योजना की अगर बात करें, अमृत योजना तो ये क्या है, तो ये शहरी एवं कस्बों का इंफ्रास्ट्रक्चर निर्मित करना, अवसंरचना विकास, इसका उद्देश्य क्या है, अवसंरचना विकास, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना। 500 से 500 से ज्यादा शहरों में, ज्यादा शहरों एवं कस्बों में, शहरों एवं कस्बों में, कस्बों में क्या है, अवसंरचना विकास करना इसका उद्देश्य है। इसकी शुरुआत, अमृत योजना की शुरुआत कब हुई? अमृत योजना की शुरुआत की अगर अपन बात करें तो 25/06/2015, कब? 2015। तो 25 जून 2015 को क्या हुई, इसकी शुरुआत हुई अमृत योजना की। अमृत योजना का उद्देश्य हमने आपको बताया कि शहरों एवं कस्बों में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना, अवसंरचना विकास करना इसका उद्देश्य है। मध्य प्रदेश सरकार ने 2017-18 के बजट में 700 करोड़ रुपए का प्रावधान किया था। तो आप इससे ये समझिए कि बजट को लेकर के इस प्रकृति के, इस नेचर के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते रहे हैं। तो इस तरह आगे भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो इसलिए क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जब आप करते हैं तो उसका उद्देश्य क्या है? उसका उद्देश्य ये नहीं है कि आपको ये सीधा एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेगा।
अब जैसे इस बार अमृत योजना के लिए पूछ लिया, तो अब आपको इससे संबंधित जो भी महत्वपूर्ण योजनाएं हैं, तो किस योजना के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने कितने बजट का प्रावधान किया है, अब आप जब पढ़ें बजट तो इस चीज का ध्यान रखें। तो आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किया तो आप उसको नेचर से, उस क्वेश्चन की प्रकृति से समझ गए और आयोग के माइंडसेट को आप समझे। क्या समझे कि ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं तो ऐसे क्वेश्चन आगे भी पूछे जा सकते हैं। और कई बार जब आपकी किस्मत अच्छी होती है तो as it is, as it is ये क्वेश्चन कॉपी भी हो जाते हैं कई बार। तो हालांकि बजट को लेकर के तो क्वेश्चन नहीं पूछे जाते कॉपी, क्योंकि वो लेटेस्ट का पूछा जाता है, लेकिन कई बार आप देखोगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपको रिपीट होते हुए भी देखे जाते हैं। अब बढ़ते हैं आगे, आगे बढ़ते हैं तो क्या देखते हैं अगला प्रश्न। मध्य प्रदेश में पंचवर्षीय योजना का विधिवत एवं वास्तविक शुभारंभ माना जाता है। अब मध्य प्रदेश में जो पंचवर्षीय योजनाएं हैं, आप जानते हो पंचवर्षीय योजनाएं भारत सरकार जो पहले आप देखोगे कि पंचवर्षीय योजनाएं, जैसे आपने देखा पहली पंचवर्षीय योजना, पहली पंचवर्षीय योजना, पहली पंचवर्षीय योजना, पंचवर्षीय योजना, इसका कार्यकाल क्या रहा? कई बार आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक इसका रहा। ये पहली पंचवर्षीय योजना है। उसके बाद दूसरी पंचवर्षीय योजना की अगर अपन बात करें, दूसरी पंचवर्षीय योजना, दूसरी पंचवर्षीय योजना, पंचवर्षीय योजना, इसका कार्यकाल क्या रहा? तो ये रहा छप्पन से लेकर के इकसठ तक। और तीसरा पंचवर्षीय योजना, तृतीय पंचवर्षीय योजना, इसका कार्यकाल क्या रहा? इसका कार्यकाल रहा, आप देखोगे उन्नीस सौ इकसठ से लेकर के उन्नीस सौ छाछठ तक। अब आप इससे अनुमान लगा लीजिए। अब आप कैसे इससे अनुमान लगाएंगे? जब आपको पूरे पंचवर्षीय योजनाओं का कार्यक्रम पता है, जैसे आपने देखा कि केंद्र में क्या होता है, पंचवर्षीय योजनाओं का प्रावधान था, बारह पंचवर्षीय योजनाओं का क्या गठन किया गया, फिर सत्रह के बाद पंचवर्षीय योजनाओं का अभी आगे कुछ स्वरूप देखने को नहीं मिलता। तो इसमें पहली पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या रहा? इक्यावन से छप्पन। अब दूसरी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या रहा? छप्पन से इकसठ। लेकिन मध्य प्रदेश का चूंकि छप्पन में गठन हुआ और मध्य प्रदेश का छप्पन में गठन हुआ तो उस समय चीजें बेहतर तरीके से क्रियान्वित नहीं हुई, क्योंकि दूसरी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल पहले चल ही रहा था, उसी दरमियान मध्य प्रदेश का गठन हुआ। मध्य प्रदेश में सुचारू रूप से जो पंचवर्षीय योजना क्रियान्वयन करने का काम की वो है तृतीय पंचवर्षीय योजना। तृतीय पंचवर्षीय योजना का काल जरूर याद रखेंगे, समय याद रखेंगे, अवधि याद रखेंगे। काल का मतलब कि ये नहीं है कि काल भक्त हो महाकाल का, वो वाला नहीं, और ना ही भूतकाल भविष्य काल का। इसका मतलब समय से है, समयावधि से है। तृतीय पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इकसठ से लेकर के छाछठ तक का कार्यकाल रहा और यही सुचारू रूप से मध्य प्रदेश में पंचवर्षीय योजना प्रारंभ होने का माना जाता है। यही आपसे पूछा गया है कि Madhya Pradesh the formal and actual launch of the five year plan of consider. अब बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट प्रश्न, अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जा रहा है, मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था है। मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था कैसी है? मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था है कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था। मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था कैसी है? कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था है। और क्रियाशील जनसंख्या का, मध्य प्रदेश की क्रियाशील जनसंख्या जितनी भी है, क्रियाशील जनसंख्या, क्रियाशील जनसंख्या का बयालीस दशमलव जीरो नाइन प्रतिशत हिस्सा, हिस्सा क्या है? कृषि कार्यों में संलग्न है। कृषि कार्य में संलग्न है। किसमें? कृषि कार्य में संलग्न है। अब आप समझ सकते हो कि मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था कैसी है, कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था है। ये क्वेश्चन भी 16 में पूछा गया है। अब कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था है, आप जानते भी हैं मध्य प्रदेश को अनेक नामों से भी जाना जाता है जो कृषि को कहीं ना कहीं परिलक्षित करता है, जैसे सोया प्रदेश। सोया प्रदेश मालवा में सोयाबीन का उत्पादन सबसे ज्यादा होता है, इसलिए मध्य प्रदेश को कहीं ना कहीं देश में सोया प्रदेश के नाम से भी जानते हैं। उसी प्रकार हमने आपको क्या कहा, मालवा में, मालवा में न केवल सोयाबीन बल्कि गेहूं की आप देखोगे उत्पादकता, तो मध्य प्रदेश कहीं ना कहीं कृषि प्रधान प्रदेश इसलिए भी है क्योंकि यहाँ कृषि पर डिपेंडेंट जनसंख्या जो है वो कितनी है, वो बयालीस दशमलव नौ प्रतिशत के लगभग की जो क्रियाशील जनसंख्या है वो किस पर निर्भर करती है, कृषि पर निर्भर करती है। कृषि हमने आपको बताया कि कौन, कृषि प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत, प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है, ये आपने समझा। अब बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जा रहा है, मध्य प्रदेश में खनिज नीति किस वर्ष घोषित हुई थी? मध्य प्रदेश की जो खनिज नीति है साथियों, जानते हैं माइनिंग है, और माइनिंग का एक किसी भी जो माइनिंग का हिस्सा है वो क्या है, सरकार उसमें क्या करती है, कहीं ना कहीं देख रेख, कहीं ना कहीं उसमें नजर रखने का काम करती है, और समय समय पर कुछ ऐसी पॉलिसीज लाई जाती हैं जिससे क्या हो, जिससे इनको बेहतर तरीके से, सुनियोजित तरीके से और धारणीय विकास, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ आगे लेकर के जाया जा सके। एक नियम हो, एक कायदे कानून हो जिसके तहत क्या इनका उत्पादन, इनका खनन हो। तो क्या है इसका सही आंसर होगा 1995। मध्य प्रदेश में खनिज नीति 1995 में घोषित की गई थी। 2016 में ये आपके पीएससी में एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। अब बढ़ते हैं आगे।
मध्य प्रदेश का वित्तीय वर्ष है। मध्य प्रदेश का वित्तीय वर्ष कौन सा है? आप देखते हैं मध्य प्रदेश का वित्तीय वर्ष पूछा जा रहा है, आपको लग रहा होगा कि ये बहुत साधारण सा प्रश्न है, बहुत सामान्य सा प्रश्न है, लेकिन यकीन मानिए कि आप में से कुछ ऐसे साथी होंगे जिनको कुछ चीजें क्लियर नहीं होंगी और कई बार एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं और आपसे क्या है क्वेश्चन गलत हो जाते केवल कंफ्यूजन की वजह से। तो जो वित्तीय वर्ष है वो क्या है वित्तीय वर्ष? तो वित्तीय वर्ष जो वर्तमान समय में है वो मध्य प्रदेश का वित्तीय वर्ष है एक अप्रैल सॉरी एक जनवरी से इकतीस दिसंबर। ये है आपका वित्तीय वर्ष। वित्तीय वर्ष का प्रावधान यही है मध्य प्रदेश में। 2017 से 18 के दरमियान, 2017 से 18, कहने का मतलब 17 के पहले और 17 से 18 तक जो मध्य प्रदेश का वित्तीय वर्ष था वो हुआ करता था 1 अप्रैल से 31 मार्च। कैसे हुआ करता था? 1 अप्रैल से 31 मार्च हुआ करता था। अब क्या हो गया? अब ये हो गया 1 जनवरी से 31 दिसंबर। 1 जनवरी से 31 दिसंबर हो गया। ये किस समिति के सिफारिश पर हुआ आपसे पूछा जाता है तो क्या बताएंगे आप? शंकर आचार्य समिति। शंकर आचार्य समिति, शंकर आचार्य समिति की सिफारिश पर क्या किया गया? इसे कर दिया गया 1 जनवरी से 31 दिसंबर। अब ये कब कर दिया गया? ये 2018-19 के बजट के दरमियान। और हाल में आप देखोगे कि क्या वित्तीय वर्ष है, 1 जनवरी से 31 दिसंबर आपको यहाँ देखने को मिलेगा। तो अब बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला प्रश्न देखते हैं। बजट के बारे में आपने समझ लिया। बजट आप देखते हो कि केंद्रीय बजट आर्टिकल 112 के अंतर्गत केंद्रीय बजट का प्रावधान किया गया है, 202 के तहत राज्य बजट का प्रावधान किया गया है। वही बजट जो आपके विकास के लिए सरकार समय-समय पर कि किस विभाग के लिए कितना, शिक्षा के लिए कितना, रोजगार के लिए कितना, स्वास्थ्य के लिए बजट लेके आना चाहिए, वो किस समय आता है, तो बजट के प्रावधान कहाँ है, ये है, और किस समिति के द्वारा इसे परिवर्तित किया है वो भी हमने आपको बता दिया। अब बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में किस क्षेत्र का योगदान सर्वाधिक है? मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा योगदान किस क्षेत्र का है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो सबसे ज्यादा योगदान किसका है मध्य प्रदेश में? तो मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा योगदान तृतीयक क्षेत्र का है। मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा योगदान किसका है? तृतीयक क्षेत्र का है। और तृतीयक क्षेत्र का आप देखोगे, अगर अपन प्राथमिक क्षेत्र की बात करें तो प्राथमिक क्षेत्र का योगदान 34% के लगभग है।
द्वितीयक क्षेत्र का प्रावधान अपन देखें तो कितना है? द्वितीयक क्षेत्र का प्रावधान 24 परसेंट के आसपास देखने को मिलेगा। और जब अपन तृतीयक क्षेत्र का प्रावधान देखेंगे तो उसकी संख्या सबसे ज्यादा, वो प्रतिशत सबसे ज्यादा आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे ज्यादा प्रतिशत किसका हमने आपको बताया कि सबसे ज्यादा प्रतिशत तृतीयक क्षेत्र में आपको देखने को मिलेगा। तो आपको हमने बता दिया चौंतीस प्रतिशत और चौबीस प्रतिशत। और तृतीयक क्षेत्र की अगर अपन बात करें तो तृतीयक क्षेत्र का प्रतिशत लगभग इकतालीस परसेंट के आसपास देखने को मिलेगा। इकतालीस पॉइंट जीरो परसेंट के आसपास आपको क्या तृतीयक क्षेत्र देखने को मिलेगा। तो मध्य प्रदेश में किस क्षेत्र का सर्वाधिक प्रतिशत, तो तृतीयक क्षेत्र का प्रतिशत आपको देखने को मिलेगा। बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न क्या है? मध्य प्रदेश इकोनॉमिक एसोसिएशन की स्थापना कब हुई? मध्य प्रदेश इकोनॉमिक्स एसोसिएशन मतलब आर्थिक संघ। क्या? आर्थिक संघ, आर्थिक संघ, आर्थिक संघ, आर्थिक संघ की स्थापना उन्नीस सौ तिहत्तर में हुई। और साथियों इसका प्रतिवर्ष अधिवेशन भी होता है, प्रतिवर्ष अधिवेशन होता है, अधिवेशन देखने को मिलता है। और ज्यादातर इसका अधिवेशन कहाँ होता है? इंदौर में होता है। वित्तीय राजधानी मध्य प्रदेश की इंदौर में है और इंदौर में ही इसका क्या है, आयोजन देखने को मिलता है। उन्नीस सौ तिहत्तर क्या होगा, इसका सही आंसर होगा। अब बढ़ते हैं आगे, मध्य प्रदेश में मिशन बोधि का संबंध है। मध्य प्रदेश में mission Bodhi, mission Bodhi is concern in Madhya Pradesh. ये है साथियों शिक्षा से संबंधित, शिक्षा से संबंधित ये क्या है, मिशन है, मिशन बोधि। और मिशन बोधि साथियों ये क्या है, ये स्कूल शिक्षा में गुणवत्ता, स्कूल शिक्षा में क्या करना, स्कूल शिक्षा में, स्कूल शिक्षा में गुण की गुणवत्ता में सुधार। आप ऐसे समझिए, स्कूल शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार, गुणवत्ता में सुधार, स्कूल शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार। और इसी के तहत आप देखोगे कि 9200, क्या देख रहे हो आप, नौ हजार, नौ हजार दो सौ के लगभग, लगभग CM rising school, CM rising school, rising school की संकल्पना रखी गई थी। और इसमें क्या, इसमें क्या कहा गया, इसमें ये कहा गया कि क्या है, ये जो आप देखोगे तो इसमें ये कहा गया 2100 से ज्यादा शिक्षकों की भर्ती की बात की गई, शिक्षकों की भर्ती की बात की गई थी।
भर्ती की बात की गई थी, ये आपने समझा। अब बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट प्रश्न, अगला प्रश्न क्या है? मध्य प्रदेश में अमिताभ कुंडू समिति का संबंध है। मध्य प्रदेश में अमिताभ कुंडू का संबंध डाटा संग्रह व प्रबंधन से है, डाटा संग्रह व प्रबंधन से है। और अगर अमिताभ कुंडू की बात करोगे तो ये एक महान अर्थशास्त्री हैं, अर्थशास्त्री हैं साथियों, क्या है? एक महान अर्थशास्त्री हैं और इनका संबंध डाटा संग्रह से है। अब आप यहाँ देखिए, मध्य प्रदेश में खनिज के संबंध में असत्य कथन है। मध्य प्रदेश में खनिज के संबंध में अयस्क, मैग्नीज अयस्क में मध्य प्रदेश का स्थान दूसरा है। आइए देखते हैं नेक्स्ट, कोयला उत्पादन में चौथा है, सही है। वर्ष 2019-20 में मैग्नीज के उत्पादन में वृद्धि हुई, बिल्कुल ठीक बात है। वर्ष 2019-20 में हीरा उत्पादन में कमी हुई थी, हाँ हुई थी। जो इसका सही आंसर होगा वो होगा क्या? जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, क्योंकि इसमें दूसरा स्थान नहीं, कौन सा स्थान है? प्रथम स्थान है। और भारवेली, भारवेली की खदान, भारवेली की खदान आप देखोगे कि ये एशिया की सबसे बड़ी खदान है, जो कि किसके लिए, जो कि मैग्नीज के लिए क्या है, प्रसिद्ध है। ये आप मैग्नीज अयस्क का देख सकते हो, प्रथम स्थान है मध्य प्रदेश में। तो यहाँ आपने ये समझा कि जो टॉपिक आपका है आर्थिक विकास, उसको लेकर के कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपने ये देख लिया कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब जब हम बजट पढ़ेंगे, आर्थिक सर्वेक्षण की चर्चा करेंगे, तो आपको आइडिया रहेगा कि कैसे इससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम क्या करेंगे, अब हम नेक्स्ट क्लास जो हमारी होगी हम वहाँ बजट के बारे में चर्चा कर लेंगे विस्तार से। और अभी तो आप लगातार आर्थिक विकास के अंतर्गत बहुत सारी चीज़ें पढ़ेंगे। अभी हम उद्योग पढ़ेंगे, उसके बाद हम बहुत सी कृषि और उससे संबंधित जो योजनाएं हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो कहीं ना कहीं प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र, उद्योग के बारे में चर्चा करेंगे। तो इन सब के बारे में जब आप पढ़ेंगे तो आपको आइडिया लगेगा कि हाँ, ये कहीं ना कहीं आर्थिक विकास का ही एक हिस्सा है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आज जो हमारे MCQ series थी वो आपको अच्छी लगी होगी, आपको पसंद आई होगी। न केवल इससे कि आपको क्या यहाँ कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, बल्कि आगामी कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, हमने उसको भी कवर करने की कोशिश की है। तो अब आप लगातार क्लास से जुड़े रहिए और जो भी आपके कमेंट हैं, जो भी आपको लगता है कि इस टॉपिक में क्लास होनी चाहिए, ये टॉपिक आपको क्या है ज़्यादा समस्या का सामना करना पड़ रहा है, पढ़ने में समस्या आ रही है, तो आप कमेंट बॉक्स में उसको बताइए, हम उसको कवर करने की यहाँ कोशिश करेंगे। तो हम क्या है, अब आप कतई परेशान नहीं होंगे, आप तनिक भी टेंशन नहीं लेंगे। हम आर्थिक सर्वेक्षण और बजट के विस्तार से मध्य प्रदेश को लेकर के क्लास करने वाले हैं। तो ठीक है साथियों, आप सभी आज की क्लास में जुड़े और आप सभी इस सेशन को क्या किए, बेहतर बनाएं। पढ़ेंगे जब आप और जब हम पढ़ाएंगे तभी तो ये बेहतर बनेगा। तो आप सभी इसको अपने साथियों तक भी शेयर करिए और आप लाइक करते हैं तो लाइक तो ठीक है, लेकिन कमेंट भी करिए ताकि हमको पता चले कि हम जो कहना चाह रहे हैं, हम जो अपनी बातें हैं वो आप तक पहुंचाना चाह रहे हैं, वो आप तक पहुंच रही हैं कि नहीं। बाकी आप लगातार जुड़े रहिए CoCo English Adhikari के साथ। आप सभी आज की क्लास में जुड़े, एक बार पुनः आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन कम्युनिटी के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।